चलिए आज बनाते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ड्राई मिनी कचौड़ी, जिसे बनाना बहुत ही इजी है और इसको आप महीने भर तक स्टोर करके भी रख सकते हो। तो हमें 1.5 के करीब मैदा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हाफ टेबल स्पून अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे और मोवन के लिए डालेंगे ऑयल जो मैंने थ्री स्पून डाली है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएँगे और स्मूथ डो जो है तैयार कर लेंगे और हम इसे ढककर अलग रख देंगे। अब हम गैस पर रखेंगे पैन और इसमें हम डालेंगे वन स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून के करीब जीरा, चार से पाँच लौंग, सात से आठ के करीब काले मिर्च और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए अच्छी खुशबू आने तक भून लेंगे। ठंडा करके हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, आमचूर पाउडर, वन कप बेसन गाठिया और आधे कप के करीब आलू भुजिया और आप अपनी मनपसंद की भुजिया भी ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड कर देंगे काजू, भुनी हुई मूंगफली और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। अब हम कटोरी में डाल देते हैं। इसमें बाइंडिंग के लिए हम इमली की खट्टी मीठी चटनी और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम
हम चलेंगे अपनी डो की तरफ। तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके से इसकी लोई जो है बना रही हूँ। हमें अपनी लोई को जो है कटोरी की शेप देनी है और हमने जो स्टफिंग तैयार करी है हमें इसमें फ़िल करना है अच्छे तरीके से। मैंने इसमें कम से कम एक स्पून जो है स्टफिंग जो है फ़िल करी है। आप देख सकते हो इसी तरीके से मैंने अपनी और भी सारी कचौड़ी जो है रेडी कर ली है। इतने मैंने अपना तेल गैस पे चढ़ा दिया था और मेरा तेल अच्छे से मेरा अच्छे तरीके से गर्म हो गया है। इसमें मैंने हमने एक एक करके अपनी सारी कचौड़ी डाल देनी है। हमें इस बात का बहुत ही ध्यान रखना है कि हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही तलना है ताकि ये गोल्डन ब्राउन कलर भी हो जाए और ये अंदर तक पक भी जाए। अगर हम इसे हाई फ्लेम पर करेंगे तो इसका कलर तो गोल्डन ब्राउन आएगा, लेकिन ये अंदर तक नहीं पकेगी। तो आप देख सकते हैं कि ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और कचौड़ी रेडी हो गई है। तो आप इसे सर्व करिए और इंजॉय करिए। और मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलना और कमेंट में बताओ कचौड़ी कैसी बनी है।